हेलो गैसे और वेलकम टुमाइ योटूब चेनल टैक बाय मुखेस दोस्तो आज की वीडियो आपके लिए काफी ज़दा इंपोर्टेंट होने वाली है आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने Oppo K10 5G के फोन में स्मार्ट काल सेटिंग कैसे करेंगे दोस्तो सबसे पहले आपको अपने फोन में सेटिंग ओपिन करना है सेटिंग ओपिन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे स्क्रोल डाउन करना है नीचे आना है नीचे आने गवाद यहाँ पे एक option देखने को मिलेगा convention tool का convention tool के option पे आपको click करना है click करने गवाद यहाँ पे बहुशे option आपको देखने को मिल जाते हैं यहाँ पे आप लोगों को get your end motion को option देखने को मिल जाएगा चलिए एक-एक करके इनका यूज जान लेते हैं और कैसे इसको यूज करना है या भी मैं आपको बता दे रहा हूँ यहाँ भे रेस्टू वेक का उप्सन है अगर इस उप्सन को आप अपने फोन में आन कर देते हैं तो आपके मोबाइल की स्क्रीन आफ रहती है और काफी जदा इसका यूज भी क्या जाता है अगर आप अपने फोन में आटो इयर पिकप कॉल्स के उप्सन को आन कर देते हैं आन करने के बाद आपके फोन पर जब भी कोई इनकमिंग कॉल आएगी तो उस कॉल को अगर आप लोग इसमार्ट तरीकी से रिसीव करना चाते हैं तो आपको अपना फोन अपने कान के पास ले जाना है आटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाएगी इसके बाद है आटो स्विच टू इयर रिसीवर को उप्सन यहाँ पर इसका भी काफी खास यूज होता है अगर आप अपने फोन में आटो स्विच टू इयर रिसीवर के उप्सन को आन कर देते हैं और आप फोन पर बात कर रहे हैं वो भी अपने फोन को हैंड फ्री आपने कर रखा है लेकिन जब आप अपने फोन को अपने कान के पास ले जाएंगे आटोमेटिक आपका फोन हैंड फ्री से हट जाएगा रिसीवर मोड में चला आएगा इस तरीके से आप स्मार्ट तरीके से हैंड फ्री टू रिसीवर मोड में कर सकते हैं अब इसके बाद दोस्तो लाश्ट में है फिलिप to mute incoming call फिलिप to mute incoming call के option को अगर आप अफने phone में आन कर देते हैं तो आपके phone पर जब भी कोई incoming call आती है अगर आपको विडियो पसंद आए ते विडियो को लाइक और जैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए